हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं NEET Masters. तो आज मास्टर द NCERT biology में आज हम बात करेंगे NCERT के साइंटिस्ट जो हैं, NCERT के जितने भी साइंटिस्ट हैं उनकी जो बायोग्राफी है। तो बात आती है कि ये क्यों कर रहे हैं, साइंटिस्ट की बायोग्राफी से हमें क्या मतलब है। NCERT ने जितनी भी साइंटिस्ट के बारे में दे रखा है उसमें सारे के सारे इंपॉर्टेंट चीज हैं और वो डायरेक्ट एग्जाम में उठकर आते हैं वहां से, तो ये चीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसी पे बात करने वाले हैं। यहाँ पे टोटल NCERT में कितने साइंटिस्ट की बायोग्राफी है? टोटल हमारी NCERT में टोटल 10 यूनिट हैं, तो 10 यूनिट में टोटल 10 बायोग्राफी की चर्चा NCERT ने की है। ठीक है भाई, टोटल कितने हैं? 10 हैं, तो 10 बायोग्राफी की चर्चा NCERT ने की है। ओके, चलो भाई, तो स्टार्ट करें सेशन को। तो NCERT Scientists Biography, आज मैं सिर्फ इसका बायोग्राफी करवा रहा हूं, कभी और जो सेशन होगी उसमें इसके क्वेश्चंस भी करेंगे, है ना। जितने भी साइंटिस्ट की बायोग्राफी है ना, इससे रिलेटेड कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं वो अगली क्लास में बात करेंगे। और आज की क्लास में सिर्फ और सिर्फ NCERT की लाइनों को जानेंगे कि NCERT क्या कह रही है। स्टार्ट करते हैं। पहली यूनिट है, पहली यूनिट में NCERT ने अर्नेस्ट मायर का जिक्र किया है। किसका जिक्र हुआ है भाई? अर्नेस्ट मायर का जिक्र हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट है चीज, यहां से स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्या क्या चीजें पूछी जाती हैं, एक एक चीज हम लोग यहां पे डिस्कस करने वाले हैं। तो NCERT अपने ओपन कर लो, NCERT अपने ओपन कर लो, और नाम इनका क्या है? अर्नेस्ट मेयर नाम हो गया इनका। बात आती है यहां पे कि born on fifth July 1904 in Kempten Germany. तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहां पे इनका जन्म कहां हुआ, केम्पटन जर्मनी। कैथरीन इसाऊ का जन्म है यूक्रेन में, वो चीज एग्जाम में आ चुकी है, तो इसके आने की भी पूरी प्रोबेबिलिटी बनती है। तो अर्नेस्ट मेयर का जन्म कहां हुआ? केम्पटन जर्मनी में। अर्नेस्ट मेयर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के थे, ये इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे। इवोल्यूशन जब हम पढ़ते हैं इवोल्यूशन तो डार्विन का एक नाम उसमें आता है, जो सबसे बड़ा नाम इवोल्यूशन के फील्ड में आता है वो डार्विन है। जैसे डार्विन है, इनके अलावा लैमार्क का बात आता है। तो ऐसे ही अगर बात की जाए ट्वेंटीथ सेंचुरी के बारे में तो जिक्र अर्नेस्ट मेयर का आता है। डार्विन तो नाइनटीन सेंचुरी के थे, क्योंकि उनकी किताब भी तुम जानते हो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, वो आई हुई है नाइनटीन सेंचुरी की है, मैं समझ गए। तो ये बात है, इवोल्यूशन से रिलेटेड थे तो नाम क्या बोला गया? इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट बोला गया। इनको कहा जाता है the Darwin of the twentieth century, the Darwin of the twentieth century, क्योंकि डार्विन खुद कब के थे? नाइनटीन सेंचुरी के थे।
Was one of the 100 greatest scientist of all the time. अगर आज तक भी अगर 100 ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट का जिक्र होगा तो उसमें जिक्र जरूर होगा अर्नेस्ट मायर का। ये नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आगे scientist of all the time. Mayr ने ज्वाइन की हार्वर्ड फैकल्टी के तौर पे, आर्ट्स एंड साइंस ज्वाइन की इन्होंने 1953 में। 1975 में रिटायर हो जाते हैं और इनको उसी वक्त में टाइटल मिलता है Alexander Agassiz professor of zoology emeritus. Alexander Sikandar से तुलना की गई है। एगसीज, एगसीज का मतलब होता है रिटायर्ड, तो ये जब रिटायर कर गए उस समय ही इन्हें टाइटल मिली थी Alexander Agassiz professor of zoology emeritus. Zoology की बात की गई है, मैं पूरी जोलॉजी की अगर बात करें तो उसमें एक बहुत ही बड़ा नाम इनका, तो नाम रखा गया Alexander Agassiz professor of zoology emeritus. Direct exam में पूछा जाएगा, टाइटल दे रखा होगा, नीचे चार साइंटिस्ट के नाम होंगे कि टाइटल किन्हें दिया गया, तो डायरेक्ट याद रखना है Ernest Mayr, Alexander Agassiz professor of zoology emeritus. Throughout his nearly 80 year career, पूरे 80 साल का जो इनका कैरियर रहा उसमें इन्होंने काम किस किस चीजों पे किया? ऑर्निथोलॉजी पे, मतलब बर्ड्स की स्टडी पे काम किया। जैसे डॉक्टर सलीम अली को सब लोग जानते होंगे, सलीम अली की कहानियां भी सबने पढ़ी होगी। बर्ड्स की अगर बात करें तो इंडियन वो कहे जाते हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा बर्ड्स की स्टडी की, डॉक्टर सलीम अली। ऐसे ही ऑर्निथोलॉजी पे इन्होंने बहुत ज्यादा अपना टाइम दिया, बर्ड्स की स्टडी पे बहुत ज्यादा इन्होंने टाइम दिया अपना। आगे टैक्सोनॉमी, इन्होंने टैक्सोनॉमी पे भी काम किया, मीन्स आइडेंटिफिकेशन पे, नोमेनक्लेचर पे, क्लासिफिकेशन पे इन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है। जू जियोग्राफी पे, कहने का मतलब पूरी दुनिया में अलग-अलग टाइप की जियोग्राफी है, कहीं आइलैंड है तो कहीं ओशियंस हैं, कहीं शी है तो कहीं रिवर है, अलग-अलग जगहों पे स्पीसीज कहां-कहां रह रहे हैं, एनिमल्स कहां-कहां रह रहे हैं, उनको बोला जाता है जू जियोग्राफी। अगर यही, क्योंकि थे तो जूलॉजी वाले ही, एनिमल्स पे काम करते होंगे, अगर ये प्लांट में डिफरेंट जगहों पे जो प्लांट की स्टडी की जाती होगी उनका नाम फाइटोजियोग्राफी बोल सकते हैं क्या? नेक्स्ट, इवोल्यूशन पे भी काम तो किया ही, तभी तो Darwin of the twenty century कहा गया। सिस्टमैटिक्स पे भी काम किया। अब ये दोनों वर्ड हमें कंफ्यूज करते हैं, एक टर्म तो टैक्सोनॉमी है और एक टर्म सिस्टमैटिक्स है। टैक्सोनॉमी का सिंपल सा मतलब हो गया आइडेंटिफिकेशन, नोमेनक्लेचर और क्लासिफिकेशन, इन तीनों चीजों की स्टडी टैक्सोनॉमी में करते हैं। अगर टैक्सोनॉमी का रिलेशनशिप अगर फिलोजेनी के साथ किया जाता है, अगर टैक्सोनॉमी का रिलेशनशिप इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप के साथ किया जाता है, अगर टैक्सोनॉमी का संबंध पुराने पूर्वजों से संबंध अगर है, चाहे वो एनिमल में चाहे वो प्लांट में, उस चीज को हम कहते हैं systematics. Taxonomy plus evolutionary relationship equal to systematics.
NCERT की लाइन है systematics also accounts into evolutionary relationship, the living world की लाइन है ये। And the history and philosophy of biology की पूरी तरह से बात की, हिस्ट्री वगैरह सबकी। He almost single handed made the origin of a species diversity the central question of the evolutionary biology that is today. जैसे ओरिजिन ऑफ अ स्पीसीज किताब है, एक डार्विन की किताब है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज की। तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जो बुक है ये सेंट्रल क्वेश्चन में आज भी ये चीजों की ओवरऑल पूरी तरह से पड़ताल ही चल रही है कि किसी भी स्पीसीज का ओरिजिन कैसे हुआ। तो ये चीज इन पे, इस पे भी इन्होंने काम करा था। नेक्स्ट, यहां से काम की चीज जो है, जो आज बायोलॉजिकल स्पीसीज की जो डेफिनेशन कही जाती है, तो बायोलॉजिकल स्पीसीज की क्या कही जाती है आज डेफिनेशन? कहते हैं दो स्पीसीज अगर आपस में इंटरब्रीड करते हैं, दो सेम स्पीसीज, अगर दो सेम स्पीसीज आपस में इंटरब्रीड करते हैं, उनके बाद जो उनका बच्चा पैदा होता है, उसके बाद जो उनका ऑफस्प्रिंग पैदा होता है, अगर वो भी फर्टाइल है तो इसको क्या बोला जाएगा कि वो सेम स्पीसीज के ही हैं। दो सेम स्पीसीज अगर आपस में इंटरब्रीड करते हैं और उसके बाद जो उनका ऑफस्प्रिंग पैदा होता है, अगर वो भी फर्टाइल है, तो इस चीज को बोला जाएगा कि वो बायोलॉजिकल स्पीसीज के ही हिस्से हैं। तो इन्होंने बताया था जो आज एक्सेप्ट किया जाता है डेफिनेशन। इनको तीन प्राइज से नवाजा गया। तीन प्राइज में पहले प्राइज का नाम है बाल्जन प्राइज, दूसरे प्राइज का नाम है इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी और तीसरे प्राइज का नाम है क्रैफोर्ड प्राइज। तो एक हो गया बाल्जन प्राइज, एक हो गया इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी और एक हो गया क्रैफोर्ड प्राइज। तो तीन प्राइज है यहाँ पे, तो बोल सकते हैं ना ट्रिपल क्रॉन, तीन ताज है ना, तो ये इन्हें ही मिला है। बात आती है कि और भी साइंटिस्ट को नहीं मिला ये, और भी कई सारे साइंटिस्ट को दिया गया है, लेकिन हमारे NCERT में 10 यूनिट में जो 10 साइंटिस्ट हैं उनमें से सिर्फ इनको ही मिला है ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी। तो तीन प्राइज से इन्हें नवाजा गया। और Mayr died at the age of 100 in the year, वैसे ये 2005 में मरे हैं, 2004 में नहीं मरे हैं। NCERT में थोड़ा सा करेक्शन होना चाहिए, 2005, जब विकीपीडिया पे तुम देखोगे तो 2005 है ये डेट। तो ओवरऑल ये थे हमारे अर्नेस्ट मेयर। इनके बारे में कोई भी कंफ्यूजन इनके बारे में? अच्छा, ये कई बच्चे पूछते हैं कि डेट हमें याद रखना है, अगर तुमसे याद होता है ये वाला डेट तो याद रख लेना, अच्छा होगा, ठीक है। पहले मिला 1983 में, फिर 1994 में, फिर 1999 में, ठीक है। ये जो गैप चला है ना यहाँ पे, ये टोटल गैप चला है 11 साल का, फिर इसके बाद ये जो गैप चला है ये 5 साल का गैप चला है। तो याद रखना 10 और 5 साल का कुछ गैप है, तो इसके अकॉर्डिंग तुम कर लोगे एग्जाम में क्वेश्चन ये। तो बस ओवरऑल यही सिंपल सी बात है, याद रखना, ठीक है। ओवरऑल 5-5 साल, 10 साल, 5 साल इस तरह का गैप चल रहा है, याद रहेगा ये। हाँ भाई सिंपल है, सिंपल है भाई, आगे चलें। हम्म, नेक्स्ट, हम लोग चलते हैं सेकेंड नंबर, अर्नेस्ट मेयर तो हो गए, ये हमारा सेकेंड यूनिट है। सेकेंड यूनिट जो बात की जा रही है उसमें कैथरीन इसाओ का जिक्र है, कैथरीन इसाओ, ठीक है। कई लोग तो देखकर बोलते हैं मेल है या फीमेल है, तो ये फीमेल है, ठीक है। ये कौन है? फीमेल है, कैथरीन इसाओ फीमेल है। ये भी लगभग 99 ईयर तक जिंदा रही, पुराने जमाने के लोग काफी जिंदा रहते थे, है ना। कैथरीन इसाओ कैंपटन जर्मनी वाले थे वो, ये यूक्रेन वाले, एग्जाम में पूछा गया है, याद रखना ये चीज, ठीक है। इन्होंने रसिया में एग्रीकल्चर की पढ़ाई की, जर्मनी में पढ़ाई की और इन्होंने डॉक्टरेट ली यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट्स से 1931 में, ठीक है। इन्होंने अर्ली पब्लिकेशंस कुछ निकाले जिसमें इन्होंने बताया कर्ली टॉप वायरस, एक टाइप का वायरस है जिसका नाम है कर्ली टॉप वायरस, प्लांट में ये डिजीज फैलाने का काम करता है। प्लांट में डिजीज किसके थ्रू फैलाता है ये चीज तुमसे एग्जाम में पूछा जाएगा। प्लांट में डिजीज फैलाता है फ्लोएम के थ्रू। डॉक्टर इसाऊ, कैथरीन इसाऊ के ही बारे में बोला जा रहा है। इनकी एक बुक है प्लांट एनाटॉमी पे और 1954 में आती है ये बुक और इसको डिजाइन किया इन्होंने। तो प्लांट एनाटॉमी की जो बुक आती है एनाटॉमी पे बहुत ज्यादा इन्होंने काम किया है, तो इस पे जो इन्होंने काम किया है और इस किताब का नाम क्या है, anatomy of seed plants. Catherine Esau ने लिखी है, 1960 में पब्लिश किया गया। इसको वेबस्टर्स ऑफ प्लांट बायोलॉजी कहा जाता है। जैसे एक डिक्शनरी है ना मैरियम वेबस्टर्स, तो ये एक डिक्शनरी है जिसमें सबसे बेहतरीन डिक्शनरी मानी जाती है। ऐसे ही किताबों में भी सबसे बेहतरीन किताब मानी जाती थी Webster's of plant biology as a dictionary, as a encyclopedia के तौर पे ये था, एज ए इंसाइक्लोपीडिया पे के तौर पे ये था। नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस में ये चुनाव जब हुआ उसमें ये इलेक्ट की गई नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस के तौर पे, becoming the sixth women to receive that honour. In addition to this prestigious award इन्होंने और भी इनको रिवार्ड मिले हैं, जैसे national medal of science, president George Bush से इन्हें प्राइज मिला। ये सब चीजें एग्जाम में कभी नहीं पूछी जाती हैं। कैथरीन इसाओ की मौत हो गई 1997 में। पीटर रावेन जो इनके साथ काम किया करते थे, director of anatomy and morphology थे ये बोटेनिकल गार्डन, वो याद करते हैं कि कैसे वो 99 साल की उम्र में भी प्लांट बायोलॉजी में उनकी अपनी एक अलग योगदान है, अपनी एक अलग कंट्रीब्यूशन है। काम की चीज, Ukraine, curly top virus phloem से फैलता है। इनकी किताब का नाम anatomy of seed plants, Webster's of plant biology भी इसे कहा जाता है, और बाकी ये इंसाइक्लोपीडिया थी एक। ओवरऑल यहां से इतने ही पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। ये बात रही कैथरीन इशाउ के बारे में। क्लियर है भाई कैथरीन इशाउ? चलें आगे, कैथरीन इसाउ के बाद तीसरे यूनिट में हम चलते हैं। तीसरा यूनिट सेल का है, इसमें जीएन रामाचंद्रन होंगे, जीएन रामाचंद्रन, ठीक है भाई, ये जीएन रामाचंद्रन है, इनकी एज 78 रही। जीएन रामाचंद्रन एक outstanding figure in the field of protein structure. किसकी बात इन्होंने करी हमेशा? Protein structure. ये चीज नीट में आ चुके हैं भाई, ये साइंटिस्ट नीट में आ चुके हैं, अर्नेस्ट मेयर भी नीट में आ चुके हैं, कैथरीन इसाउ के चांस बनते हैं।
प्रोटीन के स्ट्रक्चर पे इन्होंने काम किया। ये मद्रास स्कूल ऑफ मद्रास स्कूल के ये फाउंडर रहे हैं, इस पे इन्होंने काम किया है, ठीक है। बायोपॉलीमर समझना कुछ इस तरह से चीज, जैसे पॉलीमर्स, फैट को अगर छोड़ दें सब अपने पॉलीमर बनाते हैं। प्रोटीन के अमीनो एसिड्स हैं मोनोमर, कई सारे अमीनो एसिड मिलती है तब जाकर पॉलीमर का फॉर्मेशन हो जाता है। ग्लूकोज कई सारे मिलते हैं तो कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन हो जाता है। ऐसे ही तो जो भी कंफर्मेशनल एनालिसिस है पूछा जाएगा किसने दिया, तो जी एन रामाचंद्रन ने दिया है। ये ये चीज एग्जाम में तुमसे पूछी गई थी कि triple helical structure of collagen जो है वो किसने बताया था, ट्रिपल, ट्रिपल हेलिकल स्ट्रक्चर के बारे में, तो जिक्र किनका आता है, रामचंद्रन का। और इनके एनालिसिस से मतलब ओवरऑल जब भी चीज प्रोटीन वगैरह से रिलेटेड होगा ना तो इसी इन्हीं का नाम आएगा, ठीक है। तो एक चीज आता है रामचंद्रन प्लॉट, इसी से प्रोटीन के स्ट्रक्चर को निकाला गया था। तो ये चीज याद रखना, रामचंद्रन प्लॉट किसने दिया था, यही क्वेश्चन पूछा गया था, रामचंद्रन प्लॉट। और इसके पूछे जाने की चांसेस बनती है। हेलिकल स्ट्रक्चर ऑफ कोलेजन, जो ट्रिपल हेलिकल स्ट्रक्चर है उसकी डिस्कवरी किसने की। जैसे कोलेजन है ना तो ट्रिपल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है। जैसे प्राइमरी स्ट्रक्चर वो सिंपल स्ट्रेट लाइन होता है, सेकेंडरी में चलेंगे तो धीरे धीरे कॉम्प्लेक्स होता जाएगा स्ट्रक्चर। तो रामचंद्रन प्लॉट किसने दिया, जी एन रामचंद्रन जी ने दिया है, ठीक है। तो ये चीज यहां पे है। पूछा जाएगा रामचंद्रन प्लॉट किसके रिलेटेड है, तो प्रोटीन से रिलेटेड ये चीज हो जाएगी। तो ये चीज हो गया हमारा। इसके बाद ये जन्म कहाँ लिए भाई, 1922 में एक छोटे से शहर में, जो कोचीन का शहर है, जो इंडिया के साउथ साउथ वेस्टर्न कोस्ट में आता है। और इनके जो फादर थे वो मैथमेटिक्स के प्रोफेसर थे एक लोकल कॉलेज में, और उन्होंने बहुत ही ज्यादा रामचंद्रन जी के इंटरेस्ट इन्होंने दिलाया मैथमेटिक्स का। तो रामचंद्रन प्लॉट जो है ना, तो इसमें काफी ज्यादा मैथमेटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। और जब उन्होंने स्कूल के सालों को कंप्लीट किया तो रामचंद्रन जी ग्रेजुएट हुए 1942 में as the top ranking student in the BSc physics course of the, देखो बायोलॉजी में इनका कंट्रीब्यूशन है, लेकिन काम किस पे किया है इन्होंने, फिजिक्स पे काम किया है। उनको पीएचडी मिलता है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से 1949 में। कैम्ब्रिज में जब वो थे तो रामचंद्रन मिले लाइनस पॉलिंग से, नाम इंपॉर्टेंट है, ये साइंटिस्ट का नाम है। रामचंद्रन मिले लाइनस पॉलिंग से and was deeply influenced by his publication of models of the, अब ये चीज तुमसे पूछा जाएगा, अल्फा हेलिक्स और बीटा सीटा स्ट्रक्चर ये चीज किसने दिया, तो लाइनस पॉलिंग ने दिया। बच्चे गलत समझ लेते हैं कि ये चीज जी एन रामचंद्रन जी ने दिया है, नहीं, NCERT क्या कह रही है देखो, वाइल एट कैम्ब्रिज, जब वो कैम्ब्रिज में थे, जब वो कैम्ब्रिज में थे तो रामचंद्रन जी मिले किससे, लाइनस पॉलिंग जी से मिले ये, and was deeply influenced by his publication. कौन डीपली इन्फ्लुएंस हुए, रामचंद्रन जी। किनके पब्लिकेशन से, लाइनस पॉलिंग के पब्लिकेशन से। इनकी पब्लिकेशन क्या थी, अल्फा हेलिक्स और बीटा सीटा स्ट्रक्चर पे थी, ठीक है। तो इन्होंने स्ट्रक्चर ऑफ कोलेजन को सॉल्व किया, लाइनस पॉलिंग ने ही, जो कि इनके अल्फा हेलिक्स और बीटा सीटा स्ट्रक्चर उसको सॉल्व करते थे। और जी एन रामचंद्रन जी की मौत हो गई 7 अप्रैल 2001 को, एज 78 रही है इनकी, याद रहेगा ये। चलो भाई आगे चलें, ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग।
नेक्स्ट फोर्थ साइंटिस्ट है, इसमें मेलविन कैल्विन का नाम आता है। मेलविन कैल्विन का नाम आता है। मेलविन कैल्विन कहां जन्म हुआ इनका? मिनेसोटा में, इन अप्रैल 1911। इन्होंने पीएचडी रिसीव की केमिस्ट्री में from the University of Minnesota. इन्होंने प्रोफेसर ऑफ केमिस्ट्री के तौर पे काम किया यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में, बर्कले में। वर्ल्ड वार सेकंड, यहां से काम का क्वेश्चन स्टार्ट होता है। इस पूरे पैराग्राफ में मिनेसोटा ही इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड वार सेकंड जब कंप्लीट हुआ, just after world war second, when the world was under shock after the Hiroshima, Hiroshima और नागासाकी पे जो बम गिराया गया था अमेरिका के द्वारा, and seeing the ill effects of radioactivity, जो बम गिराया गया था तो रेडियो एक्टिविटी से कई सारे प्रॉब्लम आ रहे थे। तो कैल्विन और कोवर्कर्स, कोवर्कर्स उनके साथ काम किया करते थे, कैल्विन और उनके कुछ कोवर्कर्स रेडियो एक्टिविटी को अपने बेनिफिशियल तौर पे काम में लिया। रेडियो एक्टिविटी से बुरा नुकसान तो हो रहा था, लेकिन मेलविन और कैल्विन ने, जो कैल्विन की बात आती है, कैल्विन और उनके कुछ कोवर्कर्स ने, मेलविन कैल्विन पूरा नाम है इनका, तो कैल्विन ने वो रेडियो एक्टिविटी का जो गलत इस्तेमाल किया गया था, अब उन्होंने उसमें एक अच्छी चीज ढूंढ ली, बेनिफिशियल यूज यहां से ले लिया। यहां पे एक साइंटिस्ट का नाम है जे बशाम, इन्होंने इनके साथ ही काम किया था। He along with J Basham studied reactions in green plants. Green plants में वो कौन से रिएक्शन होते हैं जिनसे शुगर का फॉर्मेशन होता है या और भी अदर सब्सटेंस बनते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, मिनरल्स वगैरह के इस्तेमाल से। तो इन्होंने क्या किया, जो कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्शन में इस्तेमाल हो रहा था ना, जैसे ये CO2 plus H2O, इससे बन रहा था शुगर, ग्लूकोज वगैरह, तो इन्होंने कार्बन को क्या किया ना, कार्बन 14 कर दिया। तो इसी चीज को बोलते हैं रेडियो एक्टिव लेबलिंग कर दिया गया, तो C14 से। जब ये आगे गए तो इन्होंने आगे की तरफ इस चीज को बताया। कैल्विन ने प्रपोज किया कि प्लांट्स लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर कर कर, क्योंकि तुम जानते होगे प्लांट में कई तरह के पिगमेंट्स होते हैं जो लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। यहां से फिर क्वेश्चन आता है, the mapping of the pathway of the carbon assimilation in the photosynthesis, इन्हीं को नोबेल प्राइज इनको दिलाता है 1961 में। तो कौन सी चीज नोबेल प्राइज इन्हें दिलाई? तो mapping of the pathway of the carbon assimilation. Carbon assimilation कैसे वहां से शुगर वगैरह बना, यही पूरी चीजें कार्बन एसिमिलेशन के अंदर में आती हैं। यहां पर ये जो चीज इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा, कार्बन एसिमिलेशन की जो बात चल रही है, डायरेक्ट यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन से साइंटिस्ट ने जे बेशाम के साथ काम किया था, मेलविन कैल्विन। कौन से साइंटिस्ट ने रेडियो एक्टिविटी को बेनिफिशियल यूज के तौर पर लिया, सी फोर्टीन लेवल कर कर, साइंटिस्ट का नाम कैल्विन आएगा। इसके अलावे तुमसे पूछा जाएगा कि नोबेल प्राइज वगैरह वाले में तो कार्बन एसिमिलेशन का किसने किया, तो आएगा साइंटिस्ट का नाम कैल्विन।
The principle of photosynthesis as established by the Calvin are at present being used in studies on renewable resource of energy पे काफी ज्यादा काम आ रहा है। तो इनके ही द्वारा दी गई कैल्विन साइकिल जो है, तो सारे के सारे प्रिंसिपल इनके काम आ रहे हैं। सोलार एनर्जी जो भी रिसर्च वगैरह चल रहा है इसमें इनका बड़ा इंपॉर्टेंट चीज का रोल आ रहा है। ठीक है भाई, यहां तक। नेक्स्ट आगे चलो। आगे है ह्यूमन फिजियोलॉजी। साइंटिस्ट का नाम है अल्फोंसो कॉर्टी। साइंटिस्ट का नाम क्या है? अल्फोंसो कॉर्टी। इटली के रहने वाले हैं, इटालियन एनाटॉमिस्ट कहे जाते हैं ये। जन्म हुआ 1822 में। कॉर्टी ने अपने करियर की शुरुआत की कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम ऑफ रेप्टाइल से। कहां से स्टार्ट किया? जो रेप्टाइल्स जैसे छिपकलियां, सांप, इनके दिल के बारे में स्टडी किया करते थे। जब उनसे मन भर गया तो आगे ये अपना नजर आगे बढ़ाए मैमेलियन ऑडिटरी सिस्टम पे। मैमल्स के कान पे इन्होंने स्टडी किया। स्टार्टिंग किसके साथ की थी? कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम ऑफ रेप्टाइल के साथ। आगे इन्होंने काम किस पे किया? मैमेलियन ऑडिटरी सिस्टम के साथ। 1851 में इन्होंने एक पेपर पब्लिश किया जिन्होंने इसमें बताया कि एक स्ट्रक्चर है जो बेसलर मेम्ब्रेन पे होता है। कॉक्लिया तुम सब जानते हो, कॉक्लिया का जब स्ट्रक्चर देखते हो तो कॉक्लिया के एक स्ट्रक्चर में तीन चीजें आती हैं वहां पे। एक आता है स्केला वेस्टिबुलाई, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई। ठीक है, समझ गए? ये तुम जानते होगे, स्केला वेस्टिबुलाई, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई, ये तीन चीजें होती हैं वहां पे। स्केला वेस्टिबुलाई और स्केला मीडिया के बीच में जो मेम्ब्रेन बनता है उसका नाम है रीजनर्स मेम्ब्रेन। स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई के बीच में जो मेम्ब्रेन बनता है उसका नाम है बेसिलर मेम्ब्रेन। यहां पर उसी की बात की जा रही है कि कॉक्लिया के बेसिलर मेम्ब्रेन में कुछ हेयर सेल्स देखने को मिलते हैं जिनका काम होता है कि जो साउंड वाइब्रेशन है उसको कन्वर्ट कर दें नर्व इंपल्स में। तो वहां पे वो कौन सी चीज मिलती है, वो कौन सी स्ट्रक्चर है जो कॉक्लिया के बेसिलर मेम्ब्रेन पे वो लोकेटेड होती है? नाम ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई। काम तो डायरेक्ट ये जो साउंड वाइब्रेशंस हैं इनको नर्व इंपल्सेस में बदलने का काम करते हैं। तो ये ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई है। तो कॉर्टी की मौत हो गई 1888 में। तो ये चीज यहां से पूछे जाएंगे कि स्टार्टिंग अपना करियर को किसके साथ किया? कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम ऑफ रेप्टाइल के साथ। दूसरा, अपना अटेंशन उन्होंने किधर चेंज किया? मैमेलियन ऑडिटरी सिस्टम पे। कौन सी स्ट्रक्चर है जो कॉक्लिया के बेसिलर मेम्ब्रेन पे होती है जो साउंड वाइब्रेशंस को नर्व इंपल्सेस में कन्वर्ट करने का काम करती है? नाम ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई। यही तीन क्वेश्चन यहां से बनते हैं। बोलो भाई, क्लियर है? नेक्स्ट आगे चलो।
आगे है बात रिप्रोडक्शन। पांच साइंटिस्ट हमने वो देख लिए जो क्लास इलेवेंथ के पांच यूनिट के साइंटिस्ट थे। अब क्लास ट्वेल्थ में भी पांच यूनिट है, अब एक एक कर कर सबके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले जिक्र किनका आएगा? पंचानन माहेश्वरी का। रिप्रोडक्शन में जिक्र किनका आएगा? पंचानन माहेश्वरी का जिक्र आएगा। ठीक है भाई, तो स्टार्ट करें। चलो भाई, पंचानन माहेश्वरी, जन्म हुआ इनका जयपुर राजस्थान में। पंचानन माहेश्वरी की अगर बात करें, बहुत ही फेमस बॉटनिस्ट रहे, सिर्फ इंडिया के ही नहीं पूरी दुनिया के सबसे फेमस साइंटिस्ट में से, सबसे फेमस बॉटनिस्ट में से एक रहे। इलाहाबाद ये गए ताकि ये हायर एजुकेशन ले सकें, जहां ये डिप्लोमा इन साइंस की डिग्री इन्हें मिली। कॉलेज के दिनों में डॉक्टर डब्ल्यू डॉक्टर डब्ल्यू डिडजियन से ये काफी ज्यादा फेमस थे। कॉलेज के दिनों में एक साइंटिस्ट का नाम आया, जैसे जे बेशाम के साथ काम किया था ना कैल्विन ने, ऐसे एक साइंटिस्ट का नाम यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर डब्ल्यू डुडजियन के साथ इन्होंने काम किया तो काफी ज्यादा इंस्पायर हुए। ये कौन थे? एक अमेरिकनी मिशनरी, अमेरिकन मिशनरी टीचर थे। इन्हीं के इंस्पिरेशन के चलते इनको बॉटनी में इंटरेस्ट आया। किन्हें? पंचानन माहेश्वरी को। और बॉटनी में भी खासकर मॉर्फोलॉजी में, आज जो मॉर्फोलॉजी में हम रूट स्टेम लीफ वगैरह पढ़ा करते हैं ना, काफी कंट्रीब्यूशन इनका है। इनके जो टीचर हैं, इन्होंने एक बार एक्सप्रेस किया कि अगर इनके स्टूडेंट टीचर से भी ज्यादा प्रोग्रेस करते हैं तो it will give him a great satisfaction. ये जो शब्द थे जो टीचर्स ने कहा, तो पंचानन माहेश्वरी को काफी ज्यादा इन्होंने इंकरेज किया। फिर आगे जाकर है ना, फिर what he could do for his teacher in return, उनके बदले में क्या करें, तो बहुत कुछ किया इन्होंने। तो पंचानन माहेश्वरी की जो पहली पैराग्राफ है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम ये डॉक्टर डब्ल्यू डुडजियन है, जो एक अमेरिकन मिशनरी टीचर थे। आगे इन्होंने काम किया है एम्ब्रियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स पे, तभी इनको कहा जाता है पंचानन माहेश्वरी को father of Indian plant embryology, father of Indian plant embryology. तो एम्ब्रियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स पे काम किया इन्होंने, और इन्होंने एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर्स को टैक्सोनॉमी में काफी ज्यादा पॉपुलराइज किया। तुम जानते होगे टैक्सोनॉमी दो तरह की टैक्सोनॉमी है, एक ओल्ड टैक्सोनॉमी, ओल्ड सिस्टमैटिक्स जो दे रखा था लीनियस ने, क्लासिकल टैक्सोनॉमी भी कहते हैं उसे। जो आज की टैक्सोनॉमी है, जो जूलियन हक्सले की है, मॉडर्न टैक्सोनॉमी की है, ठीक है। मॉडर्न टैक्सोनॉमी में एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर्स को भी लिया गया। मैं कुछ NCERT की लाइन बोलता हूं, जैसे ऑन द बेसिस ऑफ अगर बात करें सेल और सेल स्ट्रक्चर, डेवलपमेंट प्रोसेस वहां पे NCERT कहती है ना, तुमने अगर देखा होगा द लिविंग वर्ल्ड में, तो development process and ecological information of organism, तो जो वहां पे डेवलपमेंट प्रोसेस है ना, तो डेवलपमेंट प्रोसेस एक एम्ब्रियोलॉजिकल प्रोसेस ही है, कैसे एम्ब्रियो का डेवलपमेंट हुआ है, वही वाली बात है यहाँ पे एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर्स। बॉटनी का डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में जो आज एस्टेब्लिश्ड है, इन्होंने ही किया था, और वहां पे टिश्यू कल्चर वगैरह पे भी इन्होंने काम किया।
इन्होंने और भी ज्यादा ध्यान दिया आर्टिफिशियल कल्चर, इमेच्योर एम्ब्रियो है, कैसे उनको आर्टिफिशियल कल्चर में मैच्योर कराया जाए। आज के दिनों में जो टिश्यू कल्चर का काम होता है एक लैंडमार्क बन चुका है साइंस में, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा बन चुका है। जब तुम अमेजन पे अपने एड्रेस को भर रहे होते हो, जब फ्लिपकार्ट पे अपने एड्रेस को भर रहे होते हो, वहां पे एक चीज पूछी जाती है लैंडमार्क। तुम्हारे आसपास के हिस्से में जो चीज सबसे इंपॉर्टेंट होती है वो लैंडमार्क कहा जाता है। आसपास में कोई अच्छी स्कूल हो, कोई ऑफिस हो, कोई प्लेग्राउंड हो, तो उसको बोला जाता है लैंडमार्क बोला जाता है, जिसको सब लोग जानते हैं। ऐसे ही आज की बात अगर करें तो टिश्यू कल्चर एक लैंडमार्क बन चुका है साइंस में। इनके टेस्ट ट्यूब फर्टिलाइजेशन का जो काम है, काम, काम कुछ और आया है, देखो यहां पे टेस्ट ट्यूब फर्टिलाइजेशन का काम, इंट्रा ओवरियन पॉलिनेशन का काम जो है, इनको पूरी दुनिया में एक अलग पहचान इनको इनके थ्रू मिली है। रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन ने इनको ऑनर दिया फेलोशिप के साथ, और इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी में बहुत सारे जगह से इनको अवार्ड मिला है, ऑनर सम्मान दिया गया इन्हें। और आज जो हम NCERT बायोलॉजी की किताब पढ़ते हैं क्लास 11th और 12th की, 1964 में इन्होंने ही, इनके ही लीडरशिप में ये हमारी खूबसूरत सी किताब जो NCERT की है, इनके ही लीडरशिप में किताब निकली थी। तो मतलब 1964 में हमारी NCERT किताब पहली बार पब्लिश हुई थी और 2006 में आखिरी ये पब्लिश जो हमारे सामने जो हम आज पढ़ते हैं, ये 2006 में आखिरी बार पब्लिश हुई थी। इसके बाद 15 सालों से इस किताब में कोई बदलाव नहीं हुआ, जरूरत भी नहीं है, बहुत कुछ इसमें है, क्योंकि NCERT की इन दो किताबों को ही पढ़ने में लगभग 5 साल 10 साल लग जाते हैं बच्चों के। तो इतनी लाइनों को लिखा गया है बिल्कुल बारीकी के साथ, क्योंकि 40 साइंटिस्ट ने, 40 जो एडुकेटर्स हैं उन्होंने मिलकर लिखा है इस किताब को, तो ये किताब बहुत ही बेहतरीन बनी है। नेक्स्ट अगले साइंटिस्ट की तरफ चले, अगले हम आएंगे जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन में। ये दोनों साइंटिस्ट की जोड़ी बहुत ही फेमस है, वॉटसन एंड क्रिक। कभी-कभी तो बचपन में ऐसा लगता था कि दोनों एक ही नाम है, वॉटसन एंड क्रिक, लेकिन दो अलग-अलग नाम हैं। ये हैं जेम्स वैटसन और ये हैं फ्रांसिस क्रिक। तो ये दो नाम बड़े इंपॉर्टेंट हैं, वॉटसन एंड क्रिक। पूरा नाम है इनका जेम्स ड्वे वैटसन, नाम याद रखना है सिर्फ वॉटसन, ठीक है। इनका जन्म हुआ शिकागो में 6 अप्रैल 1928 को। 1947 में इन्हें बीएससी डिग्री मिलती है जूलॉजी में। ड्यूरिंग दिस ईयर्स इनके इंटरेस्ट जो हैं वो बढ़ते चले गए bird watching, had matured into serious desire to learn genetics. इनका दिस बिकेम पॉसिबल जब इन्होंने रिसीव किया, ग्रेजुएट फेलोशिप में रिसीव किया इंडियाना यूनिवर्सिटी। ये कभी भी मत सोचना इंडियन यूनिवर्सिटी है, ये इंडियाना लिख रखा है NCERT ने, ये ब्लूमिंगटन में है, जहां इन्हें पीएचडी भी आगे जाकर मिला 1950 में। और इनकी जो स्टडी है ना, ये चीज याद रखना, hard x-ray of on bacteriophage multiplication.
वाटसन का जो स्टडी है वो hard x-ray on bacteriophage. Bacteriophage क्या एक टाइप का वायरस होता है, bacteriophage double stranded DNA multiplication पे इन्होंने काम किया। ये आगे जाकर वाटसन आगे जाकर किनसे मिले, क्रिक से मिले, और इन्होंने डिस्कवर किया, दोनों ने कॉमन इंटरेस्ट था दोनों का डीएनए के स्ट्रक्चर के रिगार्डिंग, ठीक है। इनका जो पहला सीरियस एफर्ट था वाज अनसेटिस्फैक्ट्री, ठीक है। तो इनका जो पहला सीरियस एफर्ट था, बहुत ही मेहनत करी इन्होंने इसके लिए, डीएनए का स्ट्रक्चर के लिए। जो सेकंड एफर्ट इनका था, पहला एफर्ट उतना अच्छा नहीं हो पाया, आगे जाकर रिजल्ट नहीं मिल पाया। तो जो इनका सेकंड एफर्ट है, ये एक्सपेरिमेंटल एविडेंस इन्होंने दिया, तो उस पर दुनिया ने इन बातों को माना और बहुत दुनिया में तारीफ हुई न्यूक्लिक एसिड के लिए। डीएनए न्यूक्लिक एसिड ही होता है। और in the proposal of the complementary double helical configuration, हम डीएनए को जानते हैं डबल हेलिकल मॉडल के नाम से, तो जो डबल हेलिकल कॉन्फ़िगरेशन है ये इन्होंने ही दिया था। हाँ, नेक्स्ट आगे क्रिक के बारे में, यहां तो वाटसन के बारे में बता दिया गया, नेक्स्ट अब आगे क्रिक के बारे में, ये दोनों का कंट्रीब्यूशन बताया गया है यहाँ पे। इस पैराग्राफ में दोनों का कंट्रीब्यूशन है, इस पैराग्राफ में वाटसन की जर्नी की जिक्र है, इसमें दोनों के कंट्रीब्यूशन का जिक्र है। अब आगे NCERT जिक्र करती है क्रिक के बारे में। जन्म 1916 में हुआ, जन्म इंग्लैंड में हुआ। इन्होंने फिजिक्स की स्टडी करी है, तभी डीएनए में जो स्ट्रक्चर, जो चीजें हमें नहीं समझ में आती हैं उसमें फिजिक्स कई जगह पे अप्लाइड है, तो इसलिए ये फिजिक्स से रिलेटेड ये साइंटिस्ट रहे। लंदन में इन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज में अपनी फिजिक्स की पढ़ाई करी है और इन्होंने बीएससी वहां से किया है। इन्होंने पीएचडी कंप्लीट करी और इन्होंने एक्सरे डिफ्रैक्शन, ठीक है, किस पे काम किया इन्होंने, एक्सरे डिफ्रैक्शन, पॉलीपेप्टाइड और प्रोटीन्स के लिए इन्होंने काम किया। अब यहां से क्या क्वेश्चन आते हैं देखो, x-ray on hard rays, hard x-rays on bacteriophage multiplication पे किसने काम किया, तो क्या स्टडी किया किसने, वाटसन ने। फिर यहाँ पे एक्सरे डिफ्रैक्शन पॉलीपेप्टाइड और प्रोटीन पे किसने काम किया, तो इसमें क्रिक ने काम किया। A critical influence in Crick's career was his friendship with J.D. Watson. ठीक है भाई, क्या नाम है इनका, जेडी वाटसन। इन्हीं के बारे में बोला जा रहा है। इनकी दोस्ती किनके साथ हुई, वाटसन के साथ हुई। तो एक बहुत ही क्रिटिकल, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये इनका प्रभाव इस पे पड़ा है। Then a young man of 23, उस समय वाटसन कितने उम्र के थे भाई, 23, leading in 1953 to the proposal of the double helical structure जो डीएनए का है वो इन्होंने ही दिया था। और रेप्लिकेशन स्कीम भी अगर तुमसे पूछा जाए तो इन्होंने ही दिया था। और Crick was made on FRS in 1959। तो ये जो फेलोशिप के रिगार्डिंग ये बातें बोली गई हैं, रॉयल सोसाइटी का जो बनाया जाता था पहले, जो ऑनर मिला वाटसन और क्रिक को, वो the honours to Watson and Crick include the John Collins Warren prize. ये सब प्राइज के कुछ नाम है, जैसे वहां था ना Walzen prize, international prize for biology, Crafoord prize, ऐसे ही प्राइज का नाम है। कॉलिंस वैरन प्राइज, इन्हें ये चीज मिलती है इस हॉस्पिटल में मैसाचुसेट्स, जहां एमआईटी है।
इसके बाद जनरल हॉस्पिटल में 1959 में, और इन्हें लस्कर, लश्कर तैयबा वगैरह नहीं है भाई, ये, ये अलग है, अवार्ड का नाम बोला गया है ये लस्कर अवार्ड इन 1960, और रिसर्च कॉर्पोरेशन प्राइज इन्हें मिलती है 1962 में। तो ओवरऑल नोबेल प्राइज भी इन्हें मिलता है। ये चीज हमारे काम का है कि दोनों को नोबेल प्राइज भी मिला हुआ है, नोबेल प्राइज मिला हुआ है दोनों साइंटिस्टों को। ठीक है भाई, याद रखेंगे ये चीज, ठीक है, नोबेल प्राइज। तो ये हुई बात वॉटसन एंड क्रिक के बारे में। अगली में चलते हैं तो अगले में जिक्र आता है हमारे इंडियन साइंटिस्ट का, जिसका नाम है M S Swaminathan. M S Swaminathan अगस्त 1925 में तमिलनाडु के कुंबाकोनम में जन्म होता है। बचपन में जो नाम रखा गया वो मोनकाम्बू शंबशिवन स्वामीनाथन, हम याद रखेंगे सिर्फ एम एस, एम एस स्वामीनाथन। इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट की मद्रास यूनिवर्सिटी से, पीजी भी वहीं से कंप्लीट किया इन्होंने, और आगे जाकर इन्होंने बहुत सारे इंडिया के इंस्टीट्यूट में जाकर काम किया और अब्रॉड में भी काम किया जाकर। वहीं इनकी दोस्ती हुई थी नॉर्मन ई बोरलॉग के साथ, जो फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहे जाते हैं। और इन, इनकी एक्सपर्टीज जो थी वो किसमें थी? जेनेटिक्स में और प्लांट ब्रीडिंग में। प्लांट ब्रीडिंग को हम नहीं समझ सकते जब तक हमने जेनेटिक्स नहीं समझी, क्योंकि जेनेटिक्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल आता है और एम एस स्वामीनाथन का इंटरेस्ट बड़ा था जेनेटिक्स में, इसलिए प्लांट ब्रीडिंग में आज जेनेटिक्स इन्वॉल्व है। जेनेटिक्स के ही एप्लीकेशंस को हम पढ़ते हैं प्लांट ब्रीडिंग में। The School of Cytogenetics and Radiation Research established at the Indian Agriculture Research Institute enabled Swaminathan and his team to develop short duration, high yield variety of rice including scented basmati. तुम जानते हो कि बासमती चावल की ये खुशबू काफी ज्यादा पूरी दुनिया में फेमस है, लेकिन इसकी पेटेंट हमारे पास नहीं है, इसकी पेटेंट अमेरिका के पास है। ये जो है साइटोजेनेटिक्स एंड रेडिएशन रिसर्च, ये आईएआरआई दिल्ली में है, ये इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये है। आईएआरआई में मिस न्यू दिल्ली में एक नया इसमें एक ऑफिस खोला गया जिसका नाम था रिसर्च सेंटर खोला गया, जिसका नाम था cytogenetics and radiation research centre. ये स्वामीनाथन को इस काम में मदद दिलाई कि इन्होंने high yielding variety, high yielding variety का मतलब जैसे गेहूं की बात करें तो वैसा गेहूं जो बहुत ज्यादा प्रोडक्शन जिसका होता है, तो हाई यील्ड का मतलब प्रोडक्टिविटी ज्यादा, उत्पादन ज्यादा होता है, तो उसी के बारे में यहां पे बताया जा रहा है। इन्होंने ही डेवलप किया कॉन्सेप्ट ऑफ क्रॉप कैफेटेरिया, इन्होंने ही डेवलप किया है कॉन्सेप्ट किसका, concept of crop cafeteria important है। क्रॉप शेड्यूलिंग का भी प्रोग्राम इन्होंने ही किया and genetically improving the yield and quality इन्होंने ही काम किया है। ये सब सारे काम पूछे जा सकते हैं एग्जामों में, पूरे चांसेस हैं इनके, याद रखना।
स्वामीनाथन ने कोलैबोरेशन किया नॉर्मन बोरलॉग के साथ। जैसे कई सारे यूट्यूबर्स हैं जो कोलैबोरेशन करते हैं किसी के साथ, तो कोलैबोरेशन का मतलब उनके साथ मिलकर कुछ डील करना, काम करना। तो ये जो है स्वामीनाथन जो है, इन्होंने अपना कोलैबोरेशन नॉर्मन बोरलॉग के साथ स्टार्ट किया, which culminated in the green revolution. Green revolution में दोनों का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। पूछा जाए फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन नाम Swaminathan, sorry father of green revolution नाम नॉर्मन बोरलॉग, नोबेल प्राइज उन्हें मिला था। उसके बाद father of Indian green revolution क्या बोलोगे नाम M S Swaminathan. Green revolution में दोनों साइंटिस्ट का जिक्र आता है। और जो आज हमारे इंडिया में जो मैक्सिकन वेराइटी है, जो मेक्सिको के सेंटर पे बनी थी, ठीक है, तो इसका इंट्रोडक्शन इन्हीं की वजह से हो पाया था। अगर एक कोलेबोरेशन नहीं हो पाता स्वामीनाथन और बोरलॉग का, तो ये काम नहीं हो पाता। This was highly recognised and appreciated. He is also the initiator of lab to land. Lab में काम करो, लैंड में जाकर, रिसर्च फील्ड में जाकर उनको देखो। तो लैब टू लैंड का जो प्रोग्राम है तो इन्होंने ही दिया था। फूड सिक्योरिटी का प्रोग्राम और बहुत सारे एनवायरमेंटल प्रोग्राम्स इन्होंने चलाए थे। फूड सिक्योरिटी भी याद रखना। He has been honoured with Padma Bhushan और बहुत सारे प्रेस्टिजियस अवार्ड इन्हें मिले हैं, मेडल्स और फेलोशिप वगैरह मिले हैं। मिलना चाहिए था इन्हें भी नोबेल प्राइज भाई, लेकिन नोबेल प्राइज पूरी दुनिया में दिया जाता है तो फिर दिया गया नॉर्मन बोरलॉग को, क्योंकि पूरी दुनिया में लीड उन्होंने ही किया था। क्लियर है भाई एम एस स्वामीनाथन जी के बारे में सारी चीजें। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। बायोटेक्नोलॉजी में जिक्र आता है हर्बर्ट बोयर का। हर्बर्ट बोयर का जिक्र आता है, इन्होंने भी बहुत कुछ दिया। इनका जन्म 1936 में होता है। वेस्टर्न पेनिस, वेस्टर्न की बात करें तो पेंसिल्वेनिया में इनका जन्म हुआ, where rail roads and mines were the destiny of most young men. ज्यादातर वहां के जो लोग थे वो कहां जाया करते थे? रेल रोड फील्ड में जाया करते थे, माइनिंग के फील्ड में जाया करते थे। लेकिन इन्होंने अपनी पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन को कंप्लीट कर कर इन्होंने जो 3 साल की पोस्ट ग्रेजुएशन है वो उन्होंने किया येल यूनिवर्सिटी में। 1966 में Boyer took over assistant professorship का इन्होंने काम संभाला कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में, सैन फ्रांसिस्को में। 1969 में इन्होंने कपल ऑफ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्होंने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो इकोलाई बैक्टीरिया से जो निकाली गई है इस पे इन्होंने बहुत ज्यादा काम किया। यूजफुल प्रॉपर्टीज का बताया इन्होंने, क्योंकि आरी का काम काटने में किया जाता है, जो डीएनए का सेगमेंट होता है टूटते इसी से हैं, कटते इसी से हैं। बोयर ने ऑब्जर्व किया ये जो एंजाइम्स है ना, इनकी कैपेबिलिटी बहुत ही शानदार है कि डीएनए स्ट्रैंड को काटने के लिए एक पर्टिकुलर फैशन में, which left what has become known as the sticky ends. आज जो हम पढ़ते हैं ब्लंट एंड और स्टिकी एंड, इसका कॉन्सेप्ट इन्होंने ही दिया था।
These clipped ends made pasting together pieces of DNA precise exercise. बहुत एक माइन्यूट लेवल पे, बहुत ही एक बोल सकते हैं एक बहुत ही बारीकी से जो काम कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, वो इसी की वजह से हो पाया है ना। स्टिकी एंड्स वाला याद रखना, ये इन्होंने ही दिया था। इसके, इनके डिस्कवरी से in turn led to a rich and rewarding conversation in Hawaii with a Stanford scientist named Stanley Cohen. इनका भी नाम तुमने सुना होगा। तो जब भी बोयर का जिक्र आता है तो कोहेन का जिक्र जरूर आता है। Cohen had been studying a small ringlets of DNA called plasmid. याद करो प्लाज्मिड एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल होते हैं, तो प्लाज्मिड पे काम किसने किया है? कोहेन ने। याद रखना ये बातें, ठीक है भाई। तो स्मॉल रिंगलेट्स ऑफ डीएनए क्यों बोला गया? कुछ ऐसा होता है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसलिए रिंगलेट्स बोला गया है यहाँ पे। Which float about free in the cytoplasm of certain bacterial cell and replicate independently from the coding strand of DNA. ये इंडिपेंडेंट इनका रेप्लिकेशन यहाँ पे होता है। कोहेन ने डेवलप किया एक मेथड कि ये प्लाज्मिड को रिमूव कर पाए सेल्स। ये सब सारे काम किसके बारे में बताया जा रहा है? कोहेन ने किया था। फिर इसके बाद कुछ और भी सेल्स को उसमें इंसर्ट किया जा सके, combining this process with that of DNA splicing, तो डीएनए स्प्लाइसिंग का भी काम इन्होंने किया था। फिर इसके बाद बोयर और कोहेन जो है, ये रिकॉम्बिनेशन जो का जो सेगमेंट है इन्होंने ही दिया था डीएनए का। तो जो भी चीजें मान कर चलो किसी बैक्टीरियल सेल से हम एंटीबायोटिक बनाना चाहते हैं, तो जो भी सेल मुझे इंसर्ट करना है वो इसी की मदद से वो इंसर्ट हो पाएगा। तो ये काम कोहेन और बोयर ने मिलकर किया था। तो बैक्टीरियल सेल्स में डालने लगे वो चीज, which could then act as a man manufacturing plants for specific proteins. This breakthrough was the basis upon which the discipline of biotechnology was founded. अगर, अगर ये दोनों का काम नहीं हो पाता सही से, बोयर और कोहेन का, इस पूरे पैराग्राफ में ज्यादातर कोहेन के बारे में बात की गई है, तो पूरी तरह से बायोटेक्नोलॉजी की जो आज बेसिस है वो पूरी तरह से हो नहीं पाती। नेक्स्ट आखिरी जो यूनिट है आज का हमारा इकोलॉजी। इकोलॉजी में तो बहुत कम ही बातें हैं। Ramdev Mishra is revered as means referred as the father of Indian ecology. Father of ecology in India पूछा जाए तो ये हैं, सिर्फ फादर ऑफ इकोलॉजी पूछा जाए तो रीटर हैं, R E I T E R, R E I T E R, ये रीटर हैं, father of Indian ecology, father of ecology. 26 अगस्त 1908 में रामदेव मिश्रा ने ऑब्टेन की, जन्म हुआ 26 अगस्त 1908 में, 1937 में इकोलॉजी में इन्होंने पीएचडी डिग्री ऑब्टेन की करी है। इनके प्रोफेसर का नाम है डब्ल्यू एच पियर्सल।
from Leeds University in UK. इन्होंने टीचिंग और रिसर्च में अपना करियर बनाया, जो आज बीएचयू में जो डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी है तो इन्होंने एस्टेब्लिश किया, जहां पे इकोलॉजी पढ़ाई जाती है। इनके जो रिसर्च हैं, जैसे ट्रॉपिकल कम्युनिटीज में इन्होंने काम किया है, ठीक है, सक्सेशन पे इन्होंने काम किया है, environmental response of plant population पे काम किया है, प्रोडक्टिविटी में काम किया है, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग पे काम किया है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में ग्रासलैंड इकोसिस्टम पे काम किया है। तो इनकी जो आज की रिसर्चेज हैं उस टाइम की, आज भी ये काम में आ रही हैं। फर्स्ट पीजी कोर्स जो इकोलॉजी में इंडिया में आई है वो इनकी ही वजह से आई है। 50 से ज्यादा scholars obtained PhD degree under his supervision. इनके अंदर में 50 से ज्यादा स्कॉलर्स ने पीएचडी की degree Lee to the universities and research institute to initiate ecology teaching. तो इकोलॉजी इंडिया में पहली बार इन्हीं की वजह से है, ओवरऑल ये है बात। He was honoured with the fellowship of the Indian National Science Academy and worked Academy of Arts and Science and the prestigious Sanjay Gandhi Award. Sanjay Gandhi Award एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है जो इन्हें मिली है। इनकी एफर्ट्स के ही मदद से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एस्टेब्लिश किया National Committee for Environmental Planning and Coordination. याद रखना ये सब चीजें, ठीक है। एनसीईपीसी इनकी मदद से ही ये चीज हो पाया, which in later years paved the way for the establishment of the Ministry of Environment and Forest. ये जो आज ये है ना Ministry of Environment and Forest, जो हमारे भारत सरकार का एक हिस्सा है, तो एक मंत्रालय है, वो इन्हीं की मदद से ये काम हो पाया। अगर ये नहीं होते तो ये काम नहीं हो पाता। काम की चीज, फादर ऑफ इंडियन इकोलॉजी, उसके बाद इनके ये सब काम, और इसके बाद जो Sanjay Gandhi Award in Environment and Ecology, तो ये चीज इंपॉर्टेंट है, इनको ऑनर दिया गया। और बाकी एनसीईपीसी जो आज हमारे 1972 में एस्टेब्लिश किया गया, जो आज के दिनों में Ministry of Environment and Forest के नाम से ये जानी जाती है। बोलो भाई, सारी चीजें क्लियर हैं? सारी चीजें क्लियर हैं? तो यहां पर ये हमने ओवरऑल बात किया, क्लियर है सारी चीजें भाई? तो टोटल 10 बायोग्राफी के नाम तुम्हारे सामने हैं, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो तुम्हें पता चल गया, ठीक है। तो ये चीज है, कैसा लगा तुम्हें ये सेशन बायोग्राफी के बारे में जरूर बताना। और मैं बता दूं तुम्हें प्लस के बारे में, Unacademy प्लस, Unacademy प्लस पे पिछले 20 सालों के क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा रहे हैं इंडिया के बेस्ट एडुकेटर नीट और एम्स के। 17 मार्च को ये सेशन स्टार्ट हुई है। फाइनल लीव चल रही है neet 2021 के लिए, 90 दिन का रिवीजन और प्रैक्टिस कोर्स चल रहा है। 24 मार्च को स्टार्ट हुआ है, तुम एनरोल कर सकते हो आज। और प्लस NEET UG का जो Subscription है, मॉडल तुम्हारे सामने है, सब में तुम्हें 10% का डिस्काउंट मिलेगा after applying KUMARLIVE referral code.
After applying KUMARLIVE referral code, तो मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट तुम्हें मिल जाएगा कुमार लाइव कोड को यूज करने पे। unacademy पे आज का डाउट फीचर बेहतरीन फीचर है, फ्री टेस्ट स्केड्यूल है, मेरी टेस्ट 8:45 में तुम मेरे साथ टेस्ट दे सकते हो, लाइव टेस्ट दे सकते हो। ये चीज let's practice NCERT biology. Unacademy combat चल रहा है हर एक संडे को, जिसमें तुम स्कॉलरशिप प्रोग्राम जीत सकते हो, 100% मिलेगा टॉप 3 विनर्स को। चलो भाई, सारी चीजें तुम्हें क्लियर हैं, सारी चीजें तुम्हें क्लियर हैं। टोटल हमने 10 बायोग्राफी को देख लिया। अब इसके क्वेश्चंस का भी मैं तुम्हें प्रैक्टिस करवाऊंगा, तो 10 बायोग्राफी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। सेशन कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, तुम्हारे कमेंट का हमेशा इंतजार रहता है मुझे। और सेशन अच्छा लगा तो लाइक करना, और चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो हमारे खूबसूरत से इस चैनल को, हमारे इस बेहतरीन से चैनल को NEET Masters को सब्सक्राइब जरूर करना। बाय बाय, थैंक यू, मिलते हैं अगली क्लास में।